हमीरपूर में निजी बस ओपरेटरों ने आज भी बसों की पही अजाम रखे और मांगी नहीं माने जाने पर बसों को नहीं चलाने का निगने लिया हालनके गद्दिवस शिमला में मुख्यमंती चैराम ठाकूर के साथ हुई बैठक में हर्ताल खतम करने के लिए निगने लिया गया था लेकिन केबल आसबाशन ही मिलने पर हमीरपूर निजी बस ओपरेटरों ने हर्ताल खतम नहीं की है हमीरपूर बसड़े पर दोपहर के समय निजी बस ओपरेटरों ने सरकार की खिलाफ चोड़दार नारेवाजी की निजी बस Operator Union के पर्धान नरेश दरजी ने कहा कि जब तक सरकार निजी बस Operator की मांगो को नहीं मानती है तब तक हड़ताल जारी रहेगी और शाम तक सरकार ने मांगो को नहीं माना तो कल चक्का जाम किया जाएगा उन्होंने कहा कि नियुन्तम किराया 10 रुपे होना चाहिए जैराम ठाकर जी से मंडी में बारतालाब करेंगे अगर सरकार हमारा जो हमने डिमांडें रखी हुई है मांगें रखी हुई है अगर सरकार को उसको सही डंग से मानती है तो हम अपनी हर्ताल जो है बापस ले लेंगे अगर सरकार अपनी हमारी मांगों से बाहर जाती है तो हम कल से समस्त चका जाम करेंगे उनको ड्रया गया है कि अगर आप स्टाइक बंद नहीं तोड़ते हैं तो हम आपकी बसे आपको अंधर करेंगे वहीं बस ओपरेटर विजित अकूर ने कहा कि बस ओपरेटरों से एक साल में टेक्स पंदरा बार लिया जा रहा है और बस ओपरेटर घाटे में जा रहे हैं। उन्होंने अरोप लगाया है कि पूर परिवहन मंत्री बाली के समय में नीजी बस ओपरेटरों का शोशन हुआ है और अब सरकार भी मांगे नहीं मान रही है जिससे बस ओपरेटरों में रोश बढ़ रहा है अरोप लगाया है और जो सरकार भी लगाता रहा है यह नहीं चल देने के हम हम हमें इसके खिलाब चाहिए घर समना जब तक कीज़ना पड़े हम हर दिन गाड़ी चला के पैसे कम कर रहे है खड़ी करके विज़ना नुफसान नहीं हो रहा है हमारी बारतला मुख्यमंत्री से नहीं हो पाई है आज मुख्यमंत्री मौदे ने शाम को मंडी सर्पड़ाउस बुलाया है जब बादचीत हो जाएगी और मीडिया में आ जाएगा उसके बाद ही हरताल जो बंद होई मजबूरी में आकर हमारे को ये ना जाते हुए भी हमारे को ये जो है स्टेप लेना बड़ा जब तक हमारा निदान आर पार नहीं होता तब तक अनिश्चिल खालें चली रहे जाएगा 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 जाए